Welcome to exam tak. आज है 26 फरवरी और 26 February 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके मिल जाएगा, मैप से समझाऊंगा एंड साथ में आपको इंग्लिश की वोकैबुलरी मिलेगी। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी, सो ज्वाइन जरूर से कर लेना। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं अभी विजय सांपला, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट याद रखना। केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं ये 2014 से 2019 के बीच में और अभी बन गए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष। मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप लोग याद जरूर से रख लेना, ठीक है ना। दिनेश कुमार खारा ये कौन है? ये है एसबीआई के प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन। हर्षवर्धन श्रृंगला जो है ये कौन है? ये है भारत के प्रेजेंट टाइम में विदेश सचिव। एंड अगर बात करें थावरचंद गहलोत की, तो ये जो है अभी जो है सहकारिता और अधिकारिता मामलों के मंत्री जो है, अनुसूचित जातियों के मामलों के मंत्री भी जो है थावरचंद गहलोत है प्रेजेंट टाइम में। ये आपको याद रखना थावरचंद गहलोत के बारे में। अगर बात करें राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की, इंग्लिश में national commission for scheduled caste, इनकी जो है SC कमीशन कहते हैं शॉर्ट में कई बार SC कमीशन, तो आपको याद रखना SC कमीशन के भी अभी अध्यक्ष कौन बने? विजय सांपला। 2004 में इसकी स्थापना हुई थी और न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम में बनेगा यहाँ से क्वेश्चन। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर का नाम नर्मदापुर किया गया है? तो अभी जो है मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने उस शहर का नाम बदलने का जो जो प्रस्ताव है, इस प्रस्ताव को केंद्र सरकार के पास भेज दिया है और बहुत ही ज्यादा संभावना है कि इसको जल्दी मान लिया जाएगा। तो भी किस शहर का नाम बदलकर नर्मदापुर किया जा रहा है? यह है होशंगाबाद। होशंगाबाद जो है ये मध्य प्रदेश में शहर है और नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, इसलिए इस नदी का नाम अब जो है, इस शहर का नाम जो अभी नर्मदा नदी के नाम पर नर्मदापुर किया जा रहा है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको थोड़ा सा जो है मैप में बता देता हूँ एक बार कि ये होशंगाबाद कहाँ पर है। ये जो मैप में आप लोग देख रहे होंगे ये भोपाल दिख रहा है, ठीक है ना, जहां पर मैंने अभी हाँ उस पर क्लिक किया, ये इसके नीचे जस्ट ये है होशंगाबाद, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। एंड नर्मदा नदी की अगर बात किया, ये मध्य प्रदेश से बहती है। जबलपुर जो शहर ये आपको दिख रहा है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट है, यहाँ से ये नदी निकलती है नर्मदा नदी, और नर्मदा नदी जो होशंगाबाद से होते हुए उसके बाद जो है गुजरात में भरूच शहर के पास से निकलती हुई जो है ये यहाँ पर अरब सागर में जो है गिर जाती है। तो नर्मदा नदी के बारे में आपको क्या याद रखना है, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भी जो है नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। विंध्य और सतपुड़ा की पहाड़ियों के बीच में चलती है, ठीक है ना, ऊपर विंध्य है, नीचे सतपुड़ा की पहाड़ियां और बीच में चलती है। एक धुआंधार जलप्रपात भी याद रख लेना, नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। अब बात किया मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के बारे में आपको क्या याद रखना, शिवराज सिंह चौहान जो है वो है प्रेजेंट टाइम में मध्य प्रदेश के सीएम। राजधानी क्या है तो भोपाल है मध्य प्रदेश की राजधानी। भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? 1980 में, और उसमें कौन सी गैस लीक हुई थी? मिथाइल आइसोसाइनेट। ये क्वेश्चन भी कई बार बना है, methyl isocyanate gas. And present time में एमपी की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल प्रेजेंट टाइम में गवर्नर है। ये जो है यूपी की भी गवर्नर है, इनको जो है एमपी का एक्स्ट्रा चार्ज मिला हुआ है। प्रेजेंट टाइम में अगर बात करें नेशनल पार्क इंपोर्टेंट, तो Kanha national park, Panna national park, Satpura और बांधवगढ़, ये कुछ इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के, जो कि काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है। टाइगर स्टेट कहा जाता है मध्य प्रदेश को, क्योंकि सबसे ज्यादा टाइगर जो है यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट अगर बात करें थर्ड क्वेश्चन की, हाल ही में कहां पर फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की गई? जो फूल नहीं बिक पाते मार्केट में उनको जो है वेस्ट नहीं करना है और उनसे कुछ अच्छा उत्पादन क्रिएट करना है, इसलिए फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना अभी जो है ये की जाएगी कर्नाटका के बेंगलोर में। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपको थोड़ा सा याद रखना। फूल प्रसंस्करण केंद्र की जो है अभी ये यूनिट जो है कर्नाटका स्टेट में शुरू होगी। अगर बात करें कर्नाटका की, इकतीसवां जिला कौन सा बना है? विजयनगर जो है ना ये इकतीसवां जिला बना है। उसका जो है जिला का हेडक्वार्टर कहां पर होगा? तो हॉस्पिटल में होगा कर्नाटक के इकतीसवें जिले का हेडक्वार्टर, ठीक है ना। इसके अलावा अगर बात करें हम्पी कहां पर है? तो कर्नाटका में। कर्नाटका की <clears throat> कर्नाटका की राजधानी क्या है? बेंगलुरु है कर्नाटका की राजधानी। बी एस येदियुरप्पा कर्नाटक के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री है और प्रेजेंट टाइम में कर्नाटक के गवर्नर कौन है? वजू भाई वाला जो है वो है प्रेजेंट टाइम में गवर्नर। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है कर्नाटका के बारे में। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें चौथे क्वेश्चन की, हाल ही में 2021 में भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार कौन बना है, यानी कि टॉप बिजनेस पार्टनर कौन बना है इंडिया का? ये बन गया है अभी मैं आपको बता दूं चाइना, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट याद रखना है। 2018-19 में कौन था? 2018-19 में था अमेरिका, लेकिन अभी जो है अमेरिका को भी पीछे छोड़ते हुए चाइना भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बन चुका है। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, चाइना जो है काफी ज्यादा ट्रेड बढ़ रहा है, हालांकि जो है आंकड़ा है वो तो कम हो रहा है, लेकिन फिर भी दूसरे देशों के कंपैरिजन में अभी भी चाइना जो है टॉप पर बना हुआ है इंडिया के साथ बिजनेस में। सेकंड पे अमेरिका है, थर्ड पे है यूएई, और पाकिस्तान का नाम तो मैंने ऐसे ही ऑप्शन में डाल दिया, चौथा ऑप्शन कुछ मिला नहीं था। पाकिस्तान कहां बिजनेस करेगा इंडिया के साथ। अगर बात करें चाइना की, तो चाइना की राजधानी क्या है? बीजिंग है चाइना की राजधानी, ठीक है ना, बीजिंग आपको याद रखना है। मुद्रा क्या है? तो युआन है यहाँ की मुद्रा। राष्ट्रपति है शी जिनपिंग एंड राष्ट्रीय खेल कौन सा? तो टेबल टेनिस जो है वो है राष्ट्रीय खेल, आपको याद रखना। सर्वाधिक चौदह देशों के साथ कौन सा देश बॉर्डर शेयर करता है? चाइना करता है। अगर बात करें सबसे ज्यादा समुद्री सीमा किस देश की लगती है, तो कनाडा की जो है सबसे ज्यादा समुद्री सीमा लगती है। और भारत के स्टेट में पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा जो है ये समुद्री सीमा किससे लगती है, तो गुजरात राज्य जो है उसकी समुद्री सीमा सबसे ज्यादा लगती है, ठीक है ना। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन कौन सा है? हाल में किस देश की जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बनी है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो है जैस्मिन हैरिसन, ये अभी किस देश की है? यूनाइटेड किंगडम की है, आपको याद रखना है। 21 ईयर इनकी एज है एंड इन्होंने अभी जो है अटलांटिक महासागर को पार कर लिया अकेले, और ये कारनामा करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन चुकी है जैस्मिन हैरिना, आपको याद रखना। इससे पहले आपको याद होगा अमेरिका की कोच नाम से भी थी जो सबसे ज्यादा अंतरिक्ष में रही थी, ठीक है ना। इसके अलावा कैथी सुलिवन अमेरिका की थी जो कि मैरियाना ट्रेंच में गई थी, पहली महिला। लेकिन ये है जैस्मिन हैरिसन जो कि सबसे युवा है, अटलांटिक महासागर को पार करने वाली अकेली, ठीक है ना। तो यूनाइटेड किंगडम की है। यूनाइटेड किंगडम की अगर बात किया, राजधानी क्या है? लंदन है। मुद्रा क्या है? पाउंड है। एंड प्रधानमंत्री कौन है? बोरिस जॉनसन है। ये आपको याद रखना। इन्होंने जो है स्पेन से यात्रा शुरू की और एंटीगुआ तक यात्रा की। अब अटलांटिक महासागर आपको मैप में कहां पर मिलेगा मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। थोड़ा सा ये मैंने मैप को जो है जूम आउट कर लिया यहाँ पर, एंड थोड़ा और जूम आउट कर लेता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर जो है मैप को जूम आउट करने के बाद ये जो है यहाँ पर ये आ चुका है अफ्रीका कॉन्टिनेंटल, एंड उसके ऊपर जो है ये है यूरोप। यूरोप आप लोगों को दिख रहा होगा, ये है यूनाइटेड किंगडम, आप लोगों को याद रखना है। एंड इसके अलावा जो है ये जो पूरा आपको सागर दिख रहा है ना, ये जो है उत्तरी अमेरिका और यूरोप, इसके अलावा अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के बीच में ये जो है सागर, ये है पूरा अटलांटिक महासागर, जिसे एस आकृति भी कहा जाता है। क्वेश्चन बनता है कि एस आकृति का महासागर कौन सा कहते हैं, तो इसको अटलांटिक महासागर को ही कहता है। आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट याद रखना है। कितने सागर है? चार सागर है। प्रशांत महासागर है, हिंद महासागर है, अटलांटिक महासागर है और आर्कटिक सागर है, ठीक है ना, आर्कटिक महासागर है। नेक्स्ट छठा क्वेश्चन, हाल ही में भारत सरकार ने असम पावर ट्रांसमिशन में सुधार के लिए किसके साथ 304 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो 304 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर अभी एग्रीमेंट किया है असम में जो है पावर ट्रांसमिशन में सुधार के लिए। ये क्या है? AIIB के साथ। अब AIIB क्या है? तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank, ये Bank है और इसके साथ अभी समझौता किया है। ये चारों ही जो है, ये तीनों ही Bank है, आपको याद रखना। एडीबी क्या है? एशियन डेवलपमेंट Bank. और एनडीबी क्या है? एनडीबी है न्यू डेवलपमेंट Bank, जो कि ब्रिक्स जो समूह है, पांच देश है, उनका ये Bank है एनडीबी, ठीक है ना। इसमें इंपॉर्टेंट याद रखना। और इसका भी हेडक्वार्टर चाइना में और AIIB का हेडक्वार्टर भी चाइना में है। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट Bank है। अध्यक्ष कौन है? जीन लिक्यून है। बीजिंग चाइना में जो है यहाँ का हेडक्वार्टर है और 2016 में जो है इसकी स्थापना हुई थी, आपको थोड़ा सा याद रखना है। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, हाल ही में किसने 26वें हुनर हाट का उद्घाटन किया है, जिसका सब्जेक्ट क्या था? वोकल फॉर लोकल, यानी कि वोकल फॉर लोकल इस सब्जेक्ट पर अभी हुनर हाट का आयोजन हुआ है और इसका उद्घाटन किसने किया है? तो गृह मंत्री, सॉरी, इसका उद्घाटन किया अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। राजनाथ सिंह ने जो अभी दिल्ली में, नई दिल्ली में 26वें हुनर हाट का आयोजन किया, जिसमें भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की जो है अलग अलग संस्कृति कला के जो है यहाँ पर एम्बिशरी लगेगी, ठीक है ना। तो ये राजनाथ सिंह ने अभी उद्घाटन किया है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। राजनाथ सिंह के बारे में क्या याद रख सकते हैं? लखनऊ जो है ये है इनका जो है लोकसभा क्षेत्र, संसदीय क्षेत्र, इंपॉर्टेंट याद रखना। मुख्तार अब्बास नकवी ये कौन है? तो इंपॉर्टेंट याद रखना, अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री जो है मुख्तार अब्बास नकवी है, अभी सेंटर में प्रेजेंट टाइम है, ये थोड़ा सा याद रखना। अमित शाह जी को तो जानते ही हो, गृह मंत्री है। नेक्स्ट आठवां क्वेश्चन, हाल ही में किसने international commission on large dams यानी कि बड़े डैम्स के लिए जो है उनकी सिक्योरिटी, उनको जो है क्लाइमेट चेंज के लिए वो कैसे जिम्मेदार है और उनको जो है किस तरह से उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और अच्छा किया जा सके। तो ये international commission on large dams, ये बिल्कुल प्रॉपर कमीशन बना हुआ है और इसकी अभी संगोष्ठी का उद्घाटन जो है किसने किया है, ये क्या है, गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। गजेंद्र सिंह शेखावत प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो ये जल शक्ति मंत्री है। और जल शक्ति मंत्री जो है ना ये पहले ही जल शक्ति मंत्री है, क्योंकि जल शक्ति मंत्रालय जो है ये 2019 में ही गठित हुआ है, उससे पहले जल शक्ति मंत्रालय था ही नहीं। तो पहले जल शक्ति मंत्री पूछ लिया जाए तो भी गजेंद्र सिंह जी है और अभी प्रेजेंट टाइम में भी गजेंद्र सिंह शेखावत जी ही है। इसके अलावा अगर बात की इसकी ICOLD, ये क्या है, ये कमीशन जो है इसके अध्यक्ष है माइकल रोजर्स। इसकी स्थापना कब हुई थी, 1928 में, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हेडक्वार्टर याद रख लेना, पेरिस में जो है इसका हेडक्वार्टर है, पेरिस सीन नदी के किनारे स्थित है। International commission on large dams इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। अब ये जो है संगोष्ठी का आयोजन हुआ, इसकी थीम क्या थी, तो बांधों और नदी घाटियों का सतत विकास, sustainable development of rivers and dams, ठीक है ना, ये आपको जो है इसकी थीम थी, तो ये थोड़ा सा याद रखना। नेक्स्ट है नाइन्थ एंड आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया? ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया, तो ये मनाया गया है 24 फरवरी को, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। अभी मैं आपको बताऊंगा ये डे क्यों मनाया जाता है, तो ये याद रखना आपको अभी के लिए कि केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस जो है 24 फरवरी को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे कौन से मैंने आपको बताया थे, 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड्स डे बताया था, इसके अलावा 4 फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे बताया था, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अगर बात करें central board of indirect taxes यानी कि सीबीआईसी, सीबीआईसी क्या है ये आपको याद रखना है, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर बोर्ड, ठीक है ना, ये आपने नाम जरूर से सुना होगा, हिंदी में सीबीआईसी कहते हैं, इंग्लिश में central board of indirect taxes. ये जो है इसके प्रेजेंट टाइम में चेयरपर्सन कौन है, अजित कुमार है। 1964 में स्थापना होती है और मोटो क्या है, देश सेवार्थ कर संचय। ये जो है टैक्स को कलेक्शन करने के लिए यहाँ पर जो है टैक्स कस्टम आपने जरूर से सुना होगा, इसके लिए जो है central excise service tax and narcotics in India GST, इन सब का जो है इनडायरेक्ट टैक्सेस का काम संभालती है सीबीआईसी। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। एक होता है सीबीडीटी, ठीक है ना, central board of direct taxes, तो वो अलग होता है और ये अलग है, दोनों ही संस्था का नाम आपको फुल फॉर्म याद रखनी है। नेक्स्ट अब जो है इंग्लिश की वोकेबलरी है नेक्सस। नेक्सस जो वर्ड है ये आपने शायद नहीं सुना होगा, मैं आपको ऐसे याद कर रहा हूं, नेक्स्ट अस यानी कि अगले हम ही होंगे, अगर अगले हम ही होंगे तो फिर साठ गांठ करनी पड़ेगी, तभी आपका नंबर अगला आएगा, अदरवाइज आपका नंबर नहीं आएगा। ऐसे याद रखने के लिए आप लोग सोचिए कि अगर हमको नेक्स्ट, नेक्स्ट मतलब अगला, नेक्स्ट अगर अस आना है यानी कि हमको आना है तो फिर कुछ ना कुछ साठ गांठ लगानी पड़ेगी। नेक्स्ट है नो बैंड। नो बैंड यानी कि घुमक्कड़। आपने यूट्यूब पर काफी सारे चैनल सुने होंगे, नो मेडिक इंडियन वगैरह, ये मतलब होता है घुमक्कड़, एक जगह से दूसरे जगह घूमना, ठीक है ना, इसका मतलब ये होता है। नेक्स्ट है अपॉर्चुनिस्ट। अपॉर्चुनिस्ट का मतलब होता है अवसरवादी। अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या होता है, अवसर, और अपॉर्चुनिस्ट यानी कि जो अवसर को खोज करते हैं, अवसरवादी होते हैं, ठीक है ना।
जैसे आपने जरूर सुना होगा ऑप्टिमिस्ट यानी कि आशावादी, उसी तरह से अवसरवादी। नेक्स्ट है ऑब्सोलेट, ऑब्सोलेट यानी कि अप्रचलित हो चुका है या ओल्ड हो चुका है, ऐसे याद रखें, ठीक है ना। ओब ऐसे याद रखो, ओल्ड, ठीक है ना, ओल्ड यानी कि अप्रचलित। नेक्स्ट है पैलेचियल, पैलेचियल यानी कि आलीशान बंगला, जो आलीशान हवेली होती है उसको कहते हैं पैलेचियल, ठीक है ना। तो पांचों वर्ड इंपोर्टेंट है और SSC के ये सारे वर्ड है काफी इंपोर्टेंट है, noxious, nomad, opportunist, obsolete and palatial. अगर आपने एग्जाम तक को Twitter पर फॉलो नहीं किया तो जरूर से कर लेना। कल जो है वो मोदी रोजगार दो और मोदी जॉब दो पर एग्जाम तक ने काफी अच्छा सपोर्ट दिखाया है, आप लोग भी जरूर से जाना। ऐसा नहीं कि आंदोलन सिर्फ कल के लिए था, जब तक सरकार डिमांड नहीं करती है आपको एक आदत सी बना लेनी है। जिस तरह से व्हाट्सएप पर डेली स्टेटस अपडेट करते हैं उसी तरह से डेली सुबह उठते ही एक ट्वीट इस हैशटैग के साथ या इसी तरह के हैशटैग के साथ जरूर कीजिए। अब एक कल के सवाल का आंसर, क्षत्रिय लोक नृत्य जो है ये असम राज्य से संबंधित है। सीएचएसएल 2019 के एग्जाम में आया था, अभी जो 2020 में हुआ था उसमें, ठीक है ना। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा। अब ये जो है ध्यान से सुन लेना, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स है, इसकी मेजबानी 2021 में कौन सा स्टेट करेगा। पूरी डिटेल कमेंट बॉक्स में छाप लीजिए। इस Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, जहां पर आपको पीडीएफ, जीके, क्विज वगैरह मिल जाएगी। एग्जाम तक की वेबसाइट को जो हम लोग तैयार कर रहे हैं, क्या आप लोग वेबसाइट पाना चाहते हैं कि हाँ एग्जाम तक की एक वेबसाइट भी होनी चाहिए जहां पर आपको इस तरह से काफी सारे अच्छे अच्छे आर्टिकल्स मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी सारे हेल्पफुल रहेंगे। एंड आने वाले टाइम में यहाँ पर भी क्विज मिल जाएगी आपको। तो अगर आपका सपोर्ट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आप वेबसाइट भी जल्दी से बनाइए, ठीक है ना। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।